Shivpur मेले में रिंग की आड़ में चल रहा है सट्टे जैसा खेल। नियम कायदे के साथ साबुन पर पचास, सौ और दो सौ के नोट लगाकर जनता को लालच देकर लूटा जा रहा है। नाबालिग बच्चे तक आजमा रहे अपनी किस्मत। खबर श्योपुर से है, जहां इन दिनों श्योपुर में संस्कृति के प्रतीक हजारेश्वर मेले का आयोजन चल रहा है, जिसमें खरीदारी और मनोरंजन के लिए शहर सहित जिले के आसपास के क्षेत्र में हजारों लोग मेले पहुंच रहे हैं। आपको बता दें कि एक तरफ जहां मेला झूलों और अन्य दुकानों से भरा हुआ है, वहीं इसी के बीच मेले में सट्टे जैसा खेल पुलिस की आंखों के सामने पुलिस की निगरानी में बड़ी ही आसानी से मेले के बीचों बीच खिलाया जा रहा है। ऐसे स्टॉल पर कार्रवाई ना ना करना कहीं ना कहीं मेला प्रभारी की ड्यूटी पर सवालिया निशान खड़े करता है। जब हमारे रिपोर्टर द्वारा इस सट्टे जैसे खेल की पड़ताल मेले में पहुंचकर की तो पाया कि स्टॉल का खेल ऐसा है कि दुकान पर बैनर लगाकर नियम शर्तें लिखी हुई हैं और कई कंपनियों के साबुन उस बैनर पर छपे हुए हैं, मगर मैदान में अकेले साबुन के पैकेट नहीं रखे गए हैं, बल्कि उन पर पचास, सौ और दो सौ रुपये बांध कर रख दिए गए हैं, जिन्हें ग्राहक को रिंग फेंक कर फंसाना है। रिंग स्टॉल संचालक द्वारा इस खेल के लिए बीस रुपए के चार रिंग ग्राहक को दिए जा रहे हैं, जिसमें ग्राहक अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। ये खेल इतना जबरदस्त चल रहा है कि इस स्टॉल पर महिला, पुरुष और नाबालिग बच्चों की अच्छी खासी भीड़ हर समय लगी रहती है। जब इस संबंध में पुलिस की तरफ से मेला प्रभारी बनाए गए सब इंस्पेक्टर सुरेश धाकड़ से बात की तो वह पहले तो ये बोलने लगे कि रिंग की दुकान का रजिस्ट्रेशन है, फिर बोलने लगे कि रिंग स्टॉल में साबुन रखे हैं, वह जुआ में नहीं आते। मगर जब हमारे रिपोर्टर ने कहा कि साबुन की आड़ में पैसे रखकर खेल खिलाया जा रहा है, तब प्रभारी अंत में बोले कि मेरा रिंग स्टॉल वालों से कोई लेना देना नहीं है, मैं आज ही दुकान हटवा देता हूं, सट्टा और जुआ मेले में नहीं चलने दूंगा। अब ये तो ठीक है कि खबर प्रकाशित होने पर रिंग स्टॉल हटवा दी जाएगी, मगर अभी तक जिनसे मिलजुल कर चल रही थी उन पर पुलिस अधीक्षक का क्या एक्शन होगा। देखिए श्योपुर से संवाददाता अमित कुमार श्रीवास्तव की एक खास रिपोर्ट।
अरे भैया कितने की क्या है? बीस के चार। तो क्या रिंग पूरी फंसना चाहिए?